यहाँ पे अब आप देखेंगे पांच ऐसी कीवर्ड्स जो matrix को और भी अच्छे तरीके से डिफाइन करती हैं। और बिलीव मी, अगर आपको ये सारा का सारा आज का लेक्चर समझ आया तो ये पांच टर्म्स भी आपके लिए आसान होने वाली हैं। और अगर अब अभी तक आपने हमारा जो matrix या Linear Algebra या अलजेब्रा की लिस्ट, Zero to Math वाली लिस्ट, प्ले लिस्ट की सीरीज़ नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन के अंदर उनके लिंक मौजूद हैं, तो please go ahead and watch those. Let's dive into it and look into some of the definitions of matrix and so on, जो matrix से रिलेटेड चीज़ें हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ जी matrix होता क्या है, अब इसके बारे में आपको बताता हूँ, ठीक है। और इसको हम समझते हैं, इसकी डेफिनेशन मैं आपके सामने लिखता हूँ पहले यहाँ पे ला के, and then we will discuss this definition. और हियर वी गो, ये डेफिनेशन है जो गोरे ने कही है, फिर मैं आपको समझाता हूँ कि हम क्या कहते हैं matrix क्या होते हैं। अब matrix is a rectangular array. अब आपको मैंने बताया कि ये अरे है जो रेक्टेंगुलर है, ठीक है, अरे जिसकी रोज और कॉलम्स इस तरीके से होते हैं, जिसमें नंबर्स हो सकते हैं, सिंबल्स हो सकते हैं या एक्सप्रेशन भी हो सकते हैं, arranged in rows and columns, यानी कि इसकी रोज होंगी इस तरीके से और जो ऊपर से नीचे होंगे इसे बोलते हैं कॉलम्स। इसको हम matrix बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई चीज़ टू बाय थ्री लिखी है, इसका मतलब है कि टू इसकी रोज हैं और तीन इसके कॉलम्स हैं, ठीक है। सो टू बाई थ्री का मतलब ये है। अगर यहाँ पे थ्री बाई थ्री लिखा हो तो इसका मतलब है कि थ्री रोज हैं, एक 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 एक, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, और तीन कॉलम्स हैं, ठीक है। कोई भी नंबर, कोई भी symbol, anything can happen here, ठीक है। सो ये हमारे पास थ्री बाई थ्री का matrix हो गया। इसी तरीके से हमारे पास बेबहा और matrices भी होते हैं और उनको देखने के लिए हम अक्सर औकात डिफरेंट चीज़ों का सहारा लेते हैं। जैसे हमारे पास डिफरेंट किस्म के सॉफ्टवेयर्स भी मौजूद होते हैं कि matrix हमारे पास कितने बाय कितने का है। ये जो matrix हम बनाते हैं, अगर हमारे पास कोई भी एक matrix बन गया जिसके अंदर कोई भी नंबर है, सिंबल है या anything else is inside that matrix, तो उसको हम यहाँ पे अगर मेरे पास पाँच है, दो है, तीन है, चार है, ये हमारे पास matrix है टू बाई टू का। ये जो अंदर इसके चीज़ें हैं इनको बोला जाता है एलिमेंट्स ऑफ matrix, ठीक है। आपको एक चीज़ मैंने बताई रोज एंड कॉलम्स, इनको बोला जाता है एलिमेंट्स, एलिमेंट्स ऑफ matrix. ये नंबर्स भी हो सकते हैं, सिंबल्स भी हो सकते हैं, एक्सप्रेशंस भी हो सकती हैं, इक्वेशंस भी हो सकती हैं, any, any, anything can happen. Equations बहुत एडवांस लेवल पे होती हैं, but for now we will see that. Elements बोला जाता है और ये एलिमेंट्स अपनी पोजीशंस भी शो करते हैं। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास है पहला एलिमेंट, पाँच, दूसरा दो, तीसरा तीन और चौथा चार। अगर मैं पाँच की पोजीशन बताना चाहूं तो मैं कैसे बताऊंगा? पाँच जो है ये कहाँ पे है, ठीक है। सो इसको बताने के लिए हम सहारा लेते हैं आई और जे का, ठीक है। आई जो है यहाँ पे रो नंबर है, जे जो है कॉलम नंबर है, यानी कि पहली रो और पहला कॉलम। जैसे हमारे पास एक्सेल के अंदर सेल नहीं होते, अगर आप एक्सेल की शीट ओपन करें तो आपके पास इस तरीके से सेल्स होते हैं। तो आप उन्हीं सेल्स को अगर matrix की फॉर्म में देखें तो आपके पास कुछ इस तरीके से नंबर्स होंगे। तो ये हमारे पास अगर ए है, ये वन है, तो पहले वाला ए वन होता है, आपको पता है ना एक्सेल के अंदर। इसी तरीके से आई और जे, यानी कि पाँच की जो पोजीशन है वो आई और जे पे है। आई मतलब एक और जे भी एक, तो हम लिख सकते हैं कि ए वन वन इसे हम कह सकते हैं, ठीक है। सो it depends on के उसकी पोजीशन कहाँ पे है। अगर ए यहाँ पे है, ए इज इक्वल टू फाइव है, तो ए वन वन उसे कह सकते हैं। So this is usually you actually say कि एलिमेंट ऑफ matrix, यानी कि फलां पोजीशन पे कौन सा एलिमेंट है, ठीक है। फिर एक हमारे पास होता है square matrix. Square matrix, square matrix क्या होता है इसको हम देखते हैं। अब स्क्वायर matrix बेसिकली एक matrix ही है, जारी बात है matrix ही होना है ना, और ये कुछ इस तरीके से होता है। अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें, a square matrix is with the same number of rows and columns, यानी कि टू बाई टू, यानी कि थ्री बाई थ्री का, यानी कि फोर बाई फोर का, सेम नंबर ऑफ कॉलम्स। इसको स्क्वायर क्यों बोला जाता है? मिसाल के तौर पे टू बाई टू को हम टू की पावर टू भी तो लिख सकते हैं ना, थ्री बाई थ्री को हम थ्री की पावर टू भी तो लिख सकते हैं, फोर बाई फोर को फोर की पावर टू भी लिख सकते हैं। यानी कि जित-, जितने इसके एलिमेंट हैं उनका अंडर रूट हमें कोई एक इंटीजर दे। फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास नौ एलिमेंट हैं, अगर मैं इसका अंडर रूट लेता हूं तो ये मेरे पास थ्री, यानी कि स्क्वायर रूट लेने के बाद एक इंटीजर अगर मुझे देता है तो this is called squared matrix. Square matrix ये हो गया। रोज और कॉलम्स की मैंने आपको बताई हैं चीज़ें, उसको दोबारा से देख लेते हैं कि रोज ऑन कॉलम्स, रोज एंड कॉलम्स किस तरीके से हम डिफाइन करते हैं। बेसिकली रोज रन हॉरिजॉन्टली जो मैंने आपको बताया है matrix के अंदर, कॉलम जो होते हैं वर्टिकली होते हैं। The size of matrix is given by rows versus columns. तीन बाय तीन, अगर ये तीन बाय सोलह है तो क्या होगा, तीन रोज हैं, सोलह कॉलम्स हैं। So this is how you can actually define a matrix. अब स्क्वायर matrix के बाद एक और matrix होता है जिसको हम डायगोनल matrix बोलते हैं। डायगोनल matrix, डायगोनल matrix क्या होता है? This is a square matrix in which all the elements outside the main diagonal are zero. मैं आपको मिसाल समझाता हूँ, बड़ी गौर से देखिएगा। मेरे पास एक matrix है तीन बाय तीन का। अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो it would be something like this, one one one, और ये जो एक डायगोनल लाइन बन रही है ना इसके अंदर, दिस वन, इसके अलावा बाकी सारे जीरो हों। This is called our diagonal matrix. और इसकी यही शर्त है कि आपके पास जब आप डायगोनल matrix बनाते हैं तो डायगोनल लाइन के अलावा बाकी सारे आपके पास ज़ीरो होते हैं। ठीक है जी, यहाँ तक समझ आ गई डायगोनल matrix क्या होता है। इसके अलावा और भी matrix की टाइप है विच वी विल स्टडी इंशाल्लाह इन आवर नेक्स्ट लेक्चर।